शिव जी के बारह अनमोल वचन। महाशिवरात्रि के मौके पर हर कोई शिव जी में लीन है। ऐसे में आज हम आपके लिए शिव जी के बारह अनमोल वचन लाए हैं, जो आपका आपकी जिंदगी की तरफ देखने का नजरिया बदल देगा। इन वचनों से बहुत लोगों का उद्धार हुआ है। बता दें कि शिव जी के अनमोल वचनों को आगम ग्रंथों का नाम दिया गया है। पहला वचन, कल्पना ज्ञान से महत्वपूर्ण अर्थ। हम जो भी सोचते हैं वही रूप पाते हैं, यानी कि हमें जिंदगी में जो भी मिल रहा है वो सब हमारी कल्पनाओं का ही फल है। अगर आप जीतने की चाह रखते हैं तो आप जीत अवश्य पाते हैं। दूसरा वचन, बदलाव के लिए जरूरी है ध्यान अर्थ। अगर आपको जिंदगी में कैसा भी बदलाव चाहिए तो आपको छोटी छोटी बातों पर ध्यान देना होगा। सिर्फ कहने से नहीं बल्कि करने से ही बदलाव आएगा। अगला वीडियो देखना। तीसरा वचन, शून्य में प्रवेश करो अर्थ। शिव जी कहते हैं कि आधारहीन, शाश्वत, निश्चल आकाश में प्रविष्ट हो। उनका कहना है कि अपना सब शून्य में त्याग दो। अगला वीडियो देखना। चौथा वचन, आदमी पशुवत है अर्थ। जब तक इंसान में राग, द्वेष, ईर्ष्या, वैमनस्य, अपमान तथा हिंसा जैसी कई कमियां हैं, तब तक इंसान और पशु में कोई फर्क नहीं। ऐसा है मानो कि इंसान का कभी विकास हुआ ही नहीं है। पांचवा वचन, मरना सीखो अर्थ। यदि जिंदगी में कुछ सीखना है तो मरना सीखो। जो मरना सीख जाता है वही सुंदर ढंग से जीना जानता है। अगला वीडियो देखना। अगर मेरा बात अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कर देना। छठा वचन, गायत्री मंत्र अर्थ। एक बार पार्वती मां ने पूछा था कि हे शिव, आप कौन सा योग करते हैं? तब उन्होंने गायत्री मंत्र का उल्लेख किया था। अगला वीडियो देखना और सब्सक्राइब कर देना। सातवां वचन, जीवन को सुखमयी बनाने के लिए अर्थ, भोजन और पान से होने वाला उल्लास, रस और आनंद से पूर्णता की अवस्था की भावना भरें, यही असली खुशी है। अगला वीडियो देखना और सब्सक्राइब कर देना। आठवां वचन, प्रकृति का सम्मान करो अर्थ। प्रकृति ने ही हमें जीवन दिया है, हमें प्रकृति का सम्मान करना चाहिए। अगला वीडियो देखना। बेटा, अगर वीडियो देख रहा है तो जीवन में हमेशा खुशी आए। नौवां वचन, योग की शक्ति को समझना, विस्मयो योग भूमिका, स्वपदन शक्ति, वितर्क, आत्मज्ञान मुंह, लोकानंद, समाधि सुखम, शिवसूत्र अर्थ। यह वचन तो अपने आप में जीवन का एक अर्थ है। अगला वीडियो देखना और सब्सक्राइब कर देना। दसवां वचन, अपनी तरफ देखो अर्थ। न तो पीछे न आगे, कोई तुम्हारा नहीं है, कोई बेटा तुम्हें नहीं भर सकेगा, कोई संबंध तुम्हारी आत्मा नहीं बन सकता, तुम्हारे अतिरिक्त तुम्हारा कोई मित्र नहीं है।
शिव सूत्र, अगला वीडियो देखना। ग्यारहवां वचन माया को समझो, आत्मा चित्तम। कलादीनाम तत्वानाम विवेको माया, मोहावरणाथ सिद्धि। जाग्रत द्वितीय कर। शिवसूत्र, अगला वीडियो देखना। बारहवां वचन अपनी जागरूकता का विस्तार करो। बेटा मेरा बात को जीवन में उतार कर देखना हमेशा खुश रहेगा। और सब्सक्राइब करके जाना। बोल जय भोलेनाथ।